हेलो एब्रूत केसे फ्रेंड टो आगो बहुती इंटरस्टिंग लेकर आई हूं चाओमीन सोमोसा घर में गेश दाएं आप वनाईएगा आलू के समोसे खाखा के हो चुके है बोर तो ये चाओमीन समोसा बहुत ही स्वाधिस्ट बनता है खाने में इतना टेस्ट है इनका डिप्रेंट टेस्ट है और बनाने में भी बहुत आसान है तो हमेशा आप दूसरे तरीके के समोसे खाते हैं बारिश का मौसम चल रहा है तो पारिस के मौसम में ये तली भूली चीजे बहुत ही ज़्यादा टेश्टी लगती हैं तो एक दम बढ़िया से हमारे चाउमीन समोसा बुर्कुर रेडी हैं तो इसको हम किस तरही के से बनाएंगे इसको आप सब ये शियर कर रहे हैं चाउमीन समोसा बनाने के लिए सबसे पहले हम आटे को गूद लेंगे तो आटे में एट कर दिया है आदा चमच अजवाइन नमक आदा चमच दो से तीन चमच हम इसमें तेल एट कर गया है तेल डालने से जो एक खस्ता बन है वो बहुत अच्छा आता है तो इसको हम अच्छ डूर्ण तयार करेंगे जो समोसा है वो बहुत अच्छे से उसकी फिलिंग भरी जाती है वो इधर उधर नहीं गिरता सौप्ट आटे से इधर उधर गिरता है तो इसको हम टाइट सा आटा गूर लेते हैं तो आटे को हमने देखे बहुत अच्छे से गूर लिया है और काफी अच्छे से सैट हो चुका है तो इसको हम क्या करते हैं 10 मिनट के लिए रेष्ट पर रख देते तब तक आटा फूल जाएगा तो इसमें थोड़ा सा हम तेल लगा देते हैं और 10 मिनट रेष्ट पर रख द दीजिएगा दो चमच के करीब इसमें तेल एट कर दीजिएगा तो पानी गरम हो चुका है इसमें हमने चावमीन एट कर दी है चावमीन को हमने 50% तक पकाना है इसको ओबर कुक नहीं करना है तो थोड़ा सा उबालाने लगा है इसमें हमने थोड़ा सा चुटकी बार इसम तो ऑबर्कुक नई नहीं करना तो ऑबर्कुक करने के लिए ऊबर्कुक ना हूय तो इसके लिए लिए उस Municipal एट लिया है और उपर से ठंदा पानी डाल दिया है ठंडे पानी इस तरीके से लंबे स्लाइस में काट लिया था तो प्याज को हमने पकाना नहीं है भूनना नहीं है तो हलका सक रंची सा इसमें पनाना चाहिए चाओमीन में इसमें साथ में हमने एक सिमला मिर्ची एड़ कर दी है और गैस की फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे तो यहां पर हमने इनको एक मिनट अच्छी से पका लिया इसमें हमने पत्ता गो भी एड़ कर दी है तो चाव मीन में यह सारी चीज़े एड़ कर दी जाती है यहां पर आप गाजर भी डाल सकते हो, बीन्स भी डाल सकते हो जो आपकी वेज़िटेवल्स फ्रीज में पड़ी हो, आप वो चीज़ इसमें एड़ कर सकते हो तो यहां पर हल्क ऐसा हमने इनको रोष्ट करने के बाद एक इसमें पाउच डाल दिया है हकका नूडल्स मसाला, तो हकका नूडल्स मसाला आपको बाहर किसी भी शौप पे मिल जाएगा पूरा पैकेट इसमें हमने एड़ कर दिया है, इसमें नमक भी होता है, मिर्ची भी होता है तो इसमें सारी चीज़े में होती हैं, हमें आप इसमें कुछ भी तालने की जरूद नहीं है, शिर्फ इसमें हम लेंगे एक चममच, विनीगर और एक चममच सोया साथ तो ये सारी चीज़े नहारे चाओमीन के साथ पर आती हैं तो हमने इसमें एड़ कर दी हैं इस तो एक चमच हमने इसमें विनिगर एड़ किया है एक चमच सोया सोस अब यहां पर जो चाओमीन हमने बॉइल करके रख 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 थी वो इसमें एड़ कर देते हैं नमक मिर्ची आप अब चेक कर लीजेगा अगर थोड़ा सा तीका खाना पसंद करते हैं तो थोड़ा सा यहां पर मिर्ची एड़ कर सकते हो नमक भी एड़ कर सकते हो तो यहाँ पर आप थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा मुझे ऐसा लगा था कि इसमें नमक भीची डालने की कोई जरूरत नहीं है तो मैंने इसमें कुछ भी एड नहीं किया था जो मसाले में चीजे थी वो ही मैंने एड के थी और इसको अच्छे से हमने चला लेना है अलट पलट करके और हमारी जो चावीन है बुलकु रेड़ी हो चुकी है समोसे में भणने के लिए तो इसको हम बाहर लिकाल के ठंडा होने के लिए रख दिया था आटा भी हमारा अच्छे से सैट हो गया है इसको एक से दो बारी हम इस तरीके से कर लेते हैं आटा को तो आटा भुलकु रेड़ी हो चुका है यहां पर हमने पेड़े बना लेने है पेड़े बना के एक बड़ी सी रोटी नान की तरह बनानी है तो आटा भुलकु सैट है तो यहां पर मैंने एक लोई ले ली है, लोई लेने के लिए सूखा मैदा इसमें लिया है और इसको हम अच्छे से बेल लेते हैं तो ध्यान दीजिएगा इसमें रोटी है थोड़ी सी नान की तरह लंबी बेलनी है इसको हमने गोल रोटी नहीं बेलनी तो थोड़ा से इसको बेलने के बाद बड़ी रोटी बना लेना बड़ी के बाद थोड़ा से लंबा कर देना इसको देखिए इस तरीके से अब यहाँ पर आपने चक्कू लेना है चक्कू से आप में बीच में से आदे भाग में इस काट लेना है इसको अब यहां पर आप जिसको कटी हुई साइड है इस थरीके से आपने फोल्ड करने है तो फोल्ड करने के लिए पहले हलका सा यहां पर पानी लगाना अच्छे से चिपक जाएगा समोसा तो इसको feelings भार नहीं लिख लेगी feeling तो यहाँ पर इस तरीके से इसको बंद कर दिना है और यहाँ पर अपने chowmine भर देनी है बहुत अच्छे से भर लेना काफी अच्छे से इसको दबा दबा के इसमें chowmine भर ली है अब यहाँ पर आपने क्या करना है इसको थोड़ा सा चाहे पानी लगा देना और चाहे तो इसको इस तरीके से फोल्ड करना है और इसको इस तरीके से बंद करते जाना है आपका समोज सा पुल्कुल अच्छे से रेडी हो जाएगा देखिए जिस तरीके से मैं भर रही हूं इसको अंदर की तरफ बंद कर देना और एक हतेली की उल्टी साइड होती है उसको अंदर की दरफ पूश करके और आपका समोसा पुलकु रेडी हो चाएगा तो यहां मैं आपको और एक और भी दिखाती हूँ पहले पानी लगा लेजिएगा अच्छे से फिर बंद कर देगा और फिर इसमें आप चावमीन भर देना किसी भी चीज की आप श्टापिंग बना रहे हो को इस तरीके से भर के आप समोसे रेडी कर सकते हो बंद करना है हलका सा फोल्ड करना है और इसको बंद करते जाना है इस तरीके से और अंदर की दरब चाउमीन को उगली से करते जाना है आपका समोसा बुलकु रेडी हो जाएगा देखिए इस तरीके से तो पहले चार से पास समोशे बना के रख लिजेगा इनको थोड़ा से बनी में टाइम लगता है तो यहां पर मैंने तेल को हलका सा गरम किया है हलका सा रखना लगा हाई फ्लेम पे हमने टेल जो है ना रखना नहीं है मतलब गरम नहीं करना और flame भी आपने slow रखनी है हल्की हल्की सी bubbles आने लग जाए तब आपने ये इसमें समोसे डाले हैं जब भी खस्ता होईंगे इसमें समोसे तो आप उपर से इसमें तेल इस तरीके से करते जाना चम्मच की साहता से मैंने इसमें 4 समोसे हैट कर दिये थे और 5 से 6 मिनाट लगेंगे इनको समोसे को सिखने में आराम से तो जब आपका थोड़ा सा हलका सा नीचे से सिखने लगे तो आप इनकी side change कर दीजिएगा तो साथ पर बनाते जाईएगा और सेखते जाईएगा थोड़ा सा टाइम लगता है इनमें तो 4-5 पहले बना के रख लीजिएगा और उपर से तेल डालते जाईएगा आपके समोसा है वो बहुत ही जाता क्रंची और एक तम पाहर जैसे बनेंगे जो बाहर से हम समोसे लेके आते हैं इस तरीके से आपके समोसे हैं बनके रेडी हो जाएएगे तो आपको बाहर जाने गैस की फ्लेम को मैंने स्लो कर दिया है अबकी मैंने इसमें पांस समोसे डाले हैं और इनको सबकु सेख के मैंने कर लिया है तैयार तो हमारे समोसे बनके बुलकु रेडी हो चुके हैं ये देखिए बहुत ही बड़ी हमारे समोसे बने हैं और एक पी समोसे में ओयल नहीं है ज़्यादा यह देखिए मैं आपको इसको काट के दिखाती हूँ बहुत ही टेश्टी समोसे बनते हैं अगर आपने चाउमीन वाले समोसे नहीं ट्राइ किये तो आप जरूर करने ट्राइ बहुत ही टेश्टी से समोसे हैं बुलकुल अलग समोसे हैं यह पर मैं यहाँ पर कैसे लगे मेरे समोसे की रेसिपी मैं मिलती हूँ आपसे ऐसी ही चटपटी रेसिपी के साथ तो चलिए मिलते अगली वीडियो में और फ्रेंड एक लाइक कर दियेगा रेसिपी अच्छी लगी हो तो चलिए मिलते अगली वीडियो में आपसे